नमस्कार, मैं हूं सच्चिदानंद वशिष्ठ। सज्जनों, आपको प्रायः सभी ग्रहों के बारे में हमने बताया है और जन्म कुंडली के अंदर केवल एक ग्रह को देख करके आप अपने जीवन में मान, सम्मान, शरीर, यश, अपयश, नौकरी, कारोबार सबके बारे में आप जान सकते हैं। अब हम आपको शुक्र के बारे में बता रहे हैं। शुक्र अगर बली है कुंडली के अंदर, पहले तो शुक्र का परिचय देंगे, शुक्र कौन है, कैसा है और उससे हमें जीवन में क्या-क्या प्राप्त हो सकते हैं। तो कुंडली के अंदर ये सौर मंडल में बुध के बाद में ये ग्रह जो है सूर्य के काफ़ी नज़दीक रहता है। ज़्यादा से ज़्यादा 48 डिग्री तक ही ये आगे पीछे होते हैं, बाकी सूर्य के इर्द गिर्द में ही ये घूमता रहता है। बुध से बड़ा और सबसे तेज चमकीला होता है। इसका व्यास लगभग 12,320 किलोमीटर होता है, जो पृथ्वी के व्यास से लगभग बराबर है और पृथ्वी से इसकी जो दूरी है तीन करोड़ और पिचासी लाख किलोमीटर की होती है। यह सूर्य की परिक्रमा दो सौ और पच्चीस दिन के अंदर लगा लेता है। वृष और तुला राशि का स्वामी होता है। यह ग्रह प्रेम प्रसंग और सौंदर्य तथा आकर्षण का प्रतीक माना जाता है। यह शुभ ग्रह जल तत्व और अग्निकोण का स्वामी होता है। यह ग्रह रजोगुणी होता है, सुंदर नेत्रों वाला होता है, खूबसूरत चेहरा, ब्राह्मण जाति, स्त्री ग्रह होता है। शुक्र स्त्री, वाहन, काम सुख, शरीर का ओज, आभूषण, चांदी आदि का कारक माना जाता है। और अगर इसके अलावा शुक्र जो है बलवान है तो संगीत, गायन और चित्रकला, सौंदर्य, श्रृंगार, कवि, कला, विवाह, व्यापार, व्यभिचार, वाहन सुख और सुगंधी प्रिय तेल और घर, मकान, शुगर तथा हमारे भोग विलास के संबंधी जो है बातों का विचार इसी से किया जाता है। ये लगभग एक रात्रि में, एक राशि में ये 28 दिन रहता है और इसका सप्तम भाव का एक कारक होता है और इसका प्रिय रत्न जो होता है वो होता है हीरा। अब कुंडली में अगर शुक्र बलवान हो तो ऐसे जातक फिल्मी अभिनेता हो सकते हैं, कलाकार हो सकते हैं, गायक हो सकते हैं, चित्रकार हो सकते हैं और संगीतज्ञ और सौंदर्य संबंधी कार्य करने वाले ब्यूटी पार्लर, बुटीक और आ, आयात और निर्यात का कार्य, यानी जो आपका एक्सपोर्ट और इंपोर्ट का कार्य, वस्त्र निर्माता, मिठाई विक्रेता और नगों के संबंधित कार्य यानी रत्नों के विक्रेता भी ये हो सकते हैं। होटल लाइन और beer bar, computer, television, cinema, modelling और स्त्री स्त्रियों के साथ में गाने बजाने का कार्य भी शुक्र के अंतर्गत ही देखा जाता है। अगर शुक्र आपकी कुंडली में बलवान है, तुला राशि में है, वृष राशि में है या मीन राशि में है और शुभ प्रभाव में है, तो ये सारी चीज़ें आपको प्राप्त हो सकती हैं। इनमें से कोई भी चीज़ आप सेलेक्ट करके और उसका कार्य आप करके जीवन में लाभ उठा सकते हैं। बाकी और जानकारियों के लिए इन नंबरों पर संपर्क करके, कार्यालय से अपॉइंटमेंट लेकर के, कार्यालय की सेवाएं अर्पण करके और आपको जो भी जानना है वो जान सकते हैं, लाभ उठा सकते हैं। नमस्कार।